श्री राम श्री राम जय श्री राम जय जय श्री राम जय जय श्री राम।
जय श्री राम।
हमारे साथ तमाम राम भक्त हैं और रांची के विभिन्न जगहों में जा जा करके पूजित अक्षत बांटने का काम किया है इन्होंने। निमंत्रण पत्र श्री अयोध्यापति से जो आया है और ये तमाम लोग गए। कैसा लग रहा है? तमाम राम भक्त हैं आप लोग, कैसा, कितना खुश हैं आप लोग अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है?
पहले तो सभी राम भक्तों को मेरा प्रणाम, और हम लोग बहुत खुश हैं और आज पूरा देश और पूरा विश्व खुश है कि हमारा सनातन जो है सो फिर से पुनः स्थापित संस्कृति, जो सनातन संस्कृति है वो स्थापित हो रही है। और आज पूरे भारतवासियों के लिए, पूरे हिंदुओं के लिए ये बहुत ही शुभ दिन है आने वाला 22 जनवरी को। और जो हम लोग कार्य कर रहे हैं घर घर जा कर के अच्छा जो वितरण कर रहे हैं, निमंत्रण पत्र दे रहे हैं, वो हमारे लिए सौभाग्य की बात है। और सबसे बड़ी सौभाग्य की बात यह हुई हमारे पूरे भारत के हिंदुओं के लिए कि हमारे पूर्वज के समय में राम मंदिर को तोड़ा गया था, जो 500 वर्ष साल पहले। आज हम लोग बहुत बड़े सौभाग्यशाली है कि उस मंदिर को बनते हुए देख रहे हैं और उनकी खुशी में हम लोग आज पूरे निमंत्रण पत्र घर घर जा करके दे रहे हैं।
चलिए, समाज सेवी सुनील जी हमारे साथ हैं। कितना खुश है प्रभु श्री राम का पुनः जो है सो मंदिर में विराजमान होना, पूजा अर्चना करना, घर घर आप लोग जाके पूजित अक्षत बांट रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे तमाम राम भक्तों से?
सभी राम भक्तों को <clears throat> जय श्री राम। राहुल जी, आपको बताना चाहते हैं कि आज हम लोग कोकर के डेला टोली में, ठीक है, आ, कुछ दिन पहले हम लोग मोराबादी में बांटे थे अक्षत पत्र, अक्षत और निमंत्रण पत्र। आज हम लोग उसी के निमित्त आज कोकर में हम लोग फिर से एक बार राम भक्त सभी लोग मिलके हम लोग अक्षत, पूजित अक्षत जो अयोध्या जी से आया है वो बांट रहे हैं और निमंत्रण दे रहे हैं कि आप लोग कम से कम पाँच दिया, ठीक है, घर में भी जलाएं, कम से कम पाँच दिया घर में और पाँच दिया कम से कम आ, मंदिर में जाकर जरूर जलाएं प्रभु श्री राम के आ, ये याद में, क्योंकि पाँच सौ वर्षों का कठिन तपस्या जो रहा है हमारे साधु संतों का, उसके बाद आज जो मंदिर बनने जा रहा है उसी के निमित्त कम से कम आ, हम हम लोग साक्षी बनने जा रहे हैं। ये जो राम जन्मभूमि का निर्माण हो रहा है, नया मंदिर बन रहा है, हम सभी बहुत खुश हैं, गौरवान्वित हैं और हम लोग साक्षी बनने जा रहे हैं। क्या बोले, अंदर से बहुत ही प्रफुल्लित है मन, खुश हैं हम लोग, गदगद हैं।
मतलब अद्भुत है ये, अविश्वसनीय कह सकते हैं।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये नज़ारा जो है बहुत ही अद्भुत है। मतलब हम लोग अच्छा तो बांट रहे हैं, लोगों के घर जा रहे हैं, आप विश्वास नहीं करिएगा, लोग हम लोग को बुला बुला के घर में ले जा रहे हैं। अगर गलती से आगे पीछे हम लोग चले गए तो लोग अपने घर में बुला रहे हैं कि आइए, हमको नहीं मिला है, अच्छा दीजिए। तो ये है हिंदू धर्म और सनातन धर्म का ये, ये आस्था और विश्वास आज लोगों का मतलब देखने को बनता है। मतलब जय श्री राम।
चलिए चलिए, जय श्री राम। आ, क्या कहेंगे सत्यनारायण जी, आप आप भी इस मतलब राम कार्य में आप सम्मिलित हैं, कितना खुश है? सैकड़ों सौ साल के बाद प्रभु श्री राम जो है हम सभी के आराध्य अपने महल में विराजमान होने जा रहे हैं, उसकी खुशी में आप लोग घर घर गांव गांव मतलब टोला टोला जो है सो आप लोग अक्षत पूजित अक्षत वितरण करने का काम कर रहे हैं, कितना खुश हैं?
देखिए, सभी राम भक्तों को मेरा नमस्कार, जोहार, प्रणाम। देखिए, सत्य ही सनातन है, सनातन है तो पूरा विश्व है। आज सनातन से कितने लोग, जैसे होता है ना कि ये आपका जैसे कि घर है तो आपस में चार भाई है तो ऐसे ऐसे बढ़ते गए ना, कोई इधर बट गया, कोई इधर बट गया, तो वही हमारे भाई लोग बट गए हैं। तो आज श्री राम प्रभु पर जब 22 जनवरी को जब हमारे इस विराजमान होंगे अपने महल में, तो उस दिन हम लोग को कितना संकल्पित होगा, कितना समर्पण भाव आएगा मन में।
महल में,
और हमें, हम लोगों को तो ये मतलब भगवान श्री राम का ही नहीं, वो मतलब वो आए तो आए, अभी तो हमें बहुत कुछ करना है।
अच्छा, आप हिंदू राष्ट्र की ओर आप लोग आगे बढ़ रहे हैं, लगता है अब प्रभु श्री राम का विराजमान हो रहे हैं महल में, अब हम लोग हिंदू राष्ट्र की ओर आगे बढ़ रहे हैं।
हिंदू राष्ट्र हमारा ये भारत राष्ट्र हिंदू राष्ट्र था, है और रहेगा, और इसके लिए हम, हम लोगों को बहुत कुछ करना है। अभी हमें विश्व गुरु एक ही बार बने थे अठारह सौ बानवे में, ठीक है, एक बार फिर 2028 से पहले भी हम लोगों को पूरा प्रयास भी करना होगा। और अभी तो हमारे सी, अ, अ, अरे सॉरी, ई प्रभु जी आए, अभी तो हमारे कृष्ण लाला जी विराजमान होना है, उसके लिए भी कितना समर्पण देना है। ये तो 500 वर्ष, अ, 100 साल का संघर्ष है, वो भी संघर्ष बहुत जल्द पूरा होगा। उसके लिए भी पूरे मतलब हिंदू सनातन मतलब उसके लिए लग चुके हैं, और हमें लगता है कि बहुत जल्द वो भी फैसला आएगा और भगवान श्री कृष्ण भी हमारे इस राष्ट्र में विराजमान होंगे। और हम लोग उन लोग का जो भगवान श्री राम और श्री कृष्ण जी का जो मतलब उनका जीवन का संघर्ष है, उनके अपने मन में भाव में रख के और हम लोग इस समाज को, इस राष्ट्र को, इस देश का, इस विश्व का सेवा करेंगे।
चलिए, क्या कुछ कहेंगे सत्यम बाबू और राम भक्त होने के नाते?
सबसे पहले तो मैं सभी सनातनी भाई को जय श्री राम कहूँगा और 22 जनवरी का बहुत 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 ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिल से बहुत खुशी है हमें कि हमारे रामलला 22 जनवरी को स्वयं साथ साथ महल में विराज-, विराजमान हो रहे हैं।
चलिए, आ, आप कुछ कहेंगे एक शब्द में राम के प्रति कितना ये?
हाँ। 22 जनवरी का दिन अभूतपूर्व हो, अभूतपूर्व होगा। हम लोग जो भी अभी हैं इस समय, 500 साल पहले की बात है, अभी हम लोग अभी हैं, हम लोग साक्षात उस मौके को देखेंगे। इससे बड़ा अद्भुत बात क्या होगा हम लोग के लिए। हम लोग साक्ष्य गवाह।
चलिए, चलिए, बहुत धन्यवाद। बाकी देख सकते हैं तमाम गली मोहल्ला जा जा करके तमाम राम भक्त जो है सो पूजित अक्षत और अ, अ, निमंत्रण पत्र देकर के ये अ, मतलब कहा जा रहा है कि आप अपने घर में दिया जलाएं और प्रभु श्री राम महल महल में विराजमान होने के लिए उसकी खुशी में आप तमाम लोग जो है सो पांच पांच दिया जरूर जलाएं। और ये तमाम लोग जो है सो रांची के अलग अलग कोनों में, अलग अलग गलियों में जाकर के ये एक संदेश देने का प्रयास कर रहे हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं प्रभु श्री राम के महल में विराजमान होने का 22 जनवरी को लेकर के, और इन तमाम राम भक्तों के बारे में अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर भेजें। जय श्री राम।
जय श्री राम, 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 जय श्री राम।
जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। नमस्कार।